से चैप्टर आ जाइए सर। अब ना हमारे दो दिन बचे हैं। cost account में हमारे बचे हैं दो दिन। तो बच्चों को जानना है सर, कुछ बच्चों ने अगर पहले पढ़ लिया था और पढ़ने के बाद बच्चों ने बोला सर अब हमें रिवाइज क्या करें नहीं करें, कुछ समझ ही नहीं आ रहे, बिल्कुल ब्लैंक हो गए। तो कुछ एक चैप्टर जो इंपॉर्टेंट है वो मैं लिखने जा रहा हूं और उसके टॉपिक। सबसे पहले चैप्टर की बात करें तो कॉस्ट शीट। कॉस्ट शीट में क्या करना है, जो मैं टॉपिक लिखवा रहा हूं वही टॉपिक करना है आपको। सबसे पहले तो न्यू फॉर्मेट कर लीजिए। नंबर दो, जिसके अंदर आप closing stock, closing stock unit find करते हैं पर रेट। आप देखेंगे तो चार्ट में भी इनफैक्ट फॉर्मेट लिखा हुआ है। कॉस्ट शीट में सिर्फ ये दो पॉइंट करिए और ज्यादा कुछ नहीं। नंबर दो, मटेरियल। सर मटेरियल के अंदर दो टॉपिक करिए। नंबर वन, मटेरियल के अंदर टॉपिक क्या करना है सर, मटेरियल के अंदर टॉपिक करना है हमें, एक तो करना है हमें लीफो फीफो और दूसरा करना है हमें मैक्सिमम मिनिमम लेवल। ये दो पॉइंट जो एक्सपेक्टेड है कि ज्यादा से ज्यादा पूछे जाएंगे। बच्चे लास्ट ईयर वाले के अंदर ना वो ईओक्यू आ गया था, तो मुझे नहीं लगता इस बार अब पूछा जाना चाहिए। बाकी आपको ईओक्यू अगर ये आता है तो ईओक्यू आता होगा। मटेरियल के बाद सर लेबर में क्या करना चाहिए, मैं वो चैप्टर बता रहा हूं जो करने चाहिए आपको। इसमें से जो क्वेश्चंस आएंगे आपके एक्सपेक्टेड है आएंगे। नंबर वन, एक तो रेट कर लीजिए, टर्नओवर रेट, ये तो छोटा सा था रेट, और दूसरा कर लीजिए इसमें प्लान, बोनस प्लान। दूसरा कर लीजिए सर बोनस प्लान, इसके अंदर से जो पढ़ने वाली चीज है सर, इसके थ्योरी जरूर करिएगा, जिसके ऊपर मैं थ्योरी लिख रहा हूं ना, इसमें से थ्योरी भी पूछा जाएगा और इसमें से भी थ्योरी पूछा जाएगा आपका, हंड्रेड परसेंट थ्योरी पूछा जाएगा आपका। अगले चैप्टर पे आ जाते हैं ओवरहेड। ओवरहेड में देखो तीन ही टॉपिक है, वन शॉट में इंपॉर्टेंट छाट के बना दूंगा। इसके अंदर पहला तो हमारा क्या था, मशीन आवर रेट, दूसरा क्या है सर डिस्ट्रीब्यूशन, और तीसरा क्या है सर आज जो करा है हमने ओवरहेड रेट, रेट जिसको कंट्रोल रेट भी बोल देते हैं कई बार अलग अलग। इसके अंदर कुछ सप्लीमेंट्री रेट वगैरह, बस फॉर्मूला वगैरह देख लीजिएगा आप, ठीक है। चलिए मैं इसके बाकी फॉर्मूले की चार्ट डाल दूंगा, आज रात में ही डाल दूंगा फॉर्मूले की चार्ट बना के। तो एक चैप्टर, दो चैप्टर, तीन चैप्टर, पांच। इसके बाद आ जाते हैं सर कॉन्ट्रैक्ट।
कॉन्ट्रैक्ट की बात करें तो क्या पढ़ना है सर कॉन्ट्रैक्ट के अंदर? कॉन्ट्रैक्ट के अंदर नॉर्मल आपका क्वेश्चन करना है जिसके अंदर आपको बनाना पड़े contract account more than one year, और इसके अंदर आपको क्या बनाना है with balance sheet more than one year का, नंबर दो कॉन्ट्रैक्टी अकाउंट और नंबर तीन डब्ल्यू आई पी अकाउंट। ये सीखना है। एस्टिमेटेड वाले आने के बहुत कम चांसेस है, बाकी एक बार देख के जरूर जाइएगा। इसके बाद कॉन्ट्रैक्ट के बाद प्रोसेस, प्रोसेस अकाउंट में जो इस बार चांसेस है बनता है वो एक तो आप कर लीजिए जिसके अंदर स्टॉक वाला था, ओपनिंग स्टॉक क्लोजिंग स्टॉक, यानी स्टॉक वाला प्रोसेस, और दूसरा इक्विवेलेंट वाला, इक्विवेलेंट डब्ल्यू आई पी। कुछ बच्चों ने डाउट भेजा हुआ है, मैं जानता हूं उसके डाउट मैं फोन पे ही लूंगा या फिर वीडियो कॉलिंग के थ्रू मैं ले पाऊंगा उनके डाउट, कंबाइंड डाउट मैं वीडियो कॉलिंग पे ही ले सकता हूं। चलिए कितने चैप्टर हो गए साहब बताइए, हमारे चैप्टर हो गए कितने? एक चैप्टर, दो चैप्टर, तीन चैप्टर, चार चैप्टर, पांच चैप्टर और छह चैप्टर। इसके बाद आ जाइए छठा चैप्टर आता है हमारा service cost. Service cost sir, service cost में से क्या करना है, आप फुल फ्लैश क्वेश्चन करिए, फुल क्वेश्चन, टन वाला मत करिए, फुल क्वेश्चन करिए। एक बच्चे ने बहुत बेहतरीन सवाल भेजा था, क्वेश्चन नंबर पांच था, मैंने उसको पूरा सॉल्व करके बता दिया था, पता नहीं उस बच्चे को समझ आया क्योंकि आज रात को देखूंगा, नहीं होगा तो मैं बोर्ड पे ही कराऊंगा वो सवाल को, ठीक है ना। कौन सा सर ये फुल फ्लैश क्वेश्चन करिए जिसके अंदर आपका नॉर्मली कैसा आता था, नॉर्मल जो स्टैंडिंग चार्ज रनिंग चार्ज निकालते थे ना, मैं तो फॉर्मेट बता रहा हूं, फुल वाला क्वेश्चन करना है, टन वाला नहीं करना है। सर इसके बाद क्या है सर, इसके बाद कुछ ऐसे चैप्टर्स हैं जिसके अंदर से आएगा, जैसे सिंगल आउटपुट, मैंने एक वीडियो में करा दिया, सारा समझ में आ जाएगा, जिसके अंदर जॉब एस्टिमेटेड कॉस्ट शीट। अब देखो ना, कॉस्ट शीट बोलूं ना तो ओवरहेड में भी कॉस्ट शीट आ जाता है कि जो रेट होता है उससे बोलता है प्राइम कॉस्ट का रेट निकालो, तो प्राइम कॉस्ट के लिए होगा, सब किसी चैप्टर में ओवरहेड मतलब कॉस्ट शीट आ जाता है। और जॉब बैच, इसमें से क्वेश्चन बहुत, बाकी मैं बताऊं तो इसमें से क्वेश्चन पूछा जाता है सर, आपने भी करे होंगे, जॉब बैच में से बहुत रेयर पूछा जाएगा क्वेश्चन, ठीक है। अगला रहता है हमारा कौन सा, बाय प्रोडक्ट। इसके अंदर से आप थ्योरी करके चले जाइए, इसके अंदर से थ्योरी, या फिर मैं इसको अलग से ही बता दूंगा, ठीक है। और एक है हमारा इंटीग्रेटेड, जो मैंने आज कराया, इंटीग्रेटेड एंड नॉन इंटीग्रेटेड।
सबसे पहला इसमें से थ्योरी करिए साहब, कौन सा थ्योरी करिए, डिफरेंस इन दोनों के बीच में, और दूसरा आप इसके जर्नल जो मैं बता रहा हूं सिर्फ वो जर्नल आपको पढ़ के जाने हैं, ये चैप्टर करने हैं। सर पहले किसको करें और जो सबसे आसानी से हो जाए, तो नंबर वन की मैं बात करूं तो सबसे पहले आपको कॉस्ट शीट करना होगा क्योंकि हर जगह आ जाएगा नंबर वन पे। नंबर दो पे आप मटेरियल करिए, बहुत आसान है, हाँ सीआरएस रह गया मैं बता दूंगा, बहुत आसान है। नंबर तीन पे आप लेबर करिए, इसी हिसाब से चैप्टर लिखा आसान है। ओवरहेड को थोड़ा सा रोक के फिर आप करिए कॉन्ट्रैक्ट और फिर करिए प्रोसेस, ठीक है। ये मैंने टिक लगा दिया जैसे जैसे करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, ओवरहेड के अंदर पहले करना है मशीन आवर रेट, और मशीन आवर रेट करते ही आपको सर्विस कॉस्ट कर लेना है, या फिर रुक जाइए, या फिर रुक जाइए, आप मशीन आवर रेट भी रहने दीजिए। इससे पहले आप कर लीजिए सिंगल आउटपुट और ये, इसके बाद आप आइए किस पे, मशीन आवर रेट पे, और इसके बाद आप आ जाइए किसके ऊपर सर, मशीन आवर रेट के बाद क्या था, क्या था, क्या था, हाँ ये वाला आ जाना है। एक रह गया सीएस, मतलब कॉस्ट रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी करके जाएंगे आप। कुछ बच्चे बोल रहे हैं डाउट है, रिवीजन है, जैसे भी है। तो ये ओवरऑल मैंने सारे चैप्टर के अंदर के टॉपिक्स भी बता दिए जिसके ऊपर फोकस करना है। थ्योरी का पार्ट सबसे ज्यादा पूछा जाएगा इनमें से, इनमें से ओवरहेड में से थ्योरी का पार्ट आएगा। पहला चैप्टर थ्योरी का, उसमें से थ्योरी हंड्रेड परसेंट आना ही है, दस नंबर पंद्रह नंबर का पहले चैप्टर में से थ्योरी आना तय है। तो इसके अंदर भी कंक्लूड टॉपिक कर दिया, इधर उधर के क्वेश्चन ना करके टॉपिक समझा। जो बच्चे दो से तीन दिन में चाहते हैं कि थोड़ा बहुत इतना हो जाए कि हम अच्छे से पास हो जाए, कॉस्ट शीट का फॉर्मेट देखा, एक घंटे कॉन्सेंट्रेट करके देखा, एक सवाल खुद करके देखा, बात खत्म, एक क्लोजिंग स्टॉक वाला देखा, कॉस्ट शीट खत्म करिए, समझना है पहले। दूसरा मटेरियल का देखा, कॉन्सेंट्रेट करके, करके देखा, नोट भी किया, नोट नहीं भी कर रहे तो नोट्स दे रखे हैं आपको, करने के बाद दो दो सवाल कर लिए, खत्म, आगे बढ़ो चैप्टर में, इतना टाइम नहीं है, दो दो सवाल कर लिए। और आप कभी ऐसा मत ढूंढना कि मैंने कॉन्सेप्ट देख लिया तो सबसे कठिन सवाल कर लेंगे, पेपर इतना मुश्किल नहीं आता, सिंपल सा करना है। इसके बाद आ जाइए सर किसमें, लेबर टर्नओवर, बहुत निहायती सिंपल सवाल है, मैंने इसके अंदर टफ टफ भी कराया है तो वो वाली चीजें नहीं देखना, सिंपल सिंपल इसमें से करके जाना है। पेपर यकीन मानिए आपका आता है आसान, कुछ एक क्वेश्चन ट्रिकी होता है, लेकिन एक क्वेश्चन की वजह से बच्चा पूरे पेपर को बदनाम कर देता है कि पेपर टफ आ गया था। पिछले साल की अगर मैं पेपर की बात करूं तो मैंने कॉस्ट शीट करा दिया आपको, मैंने आपको मशीन आवर रेट ओवरहेड का करा दिया, मैंने आपको कॉन्ट्रैक्ट का प्रोसेस वाला क्वेश्चन करा ही दिया, ये सारा का सारा मैंने करा दिया, उसके अकॉर्डिंग रहेगा, ठीक है। तो मैं आप सभी को कहना चाहूंगा कि इस तरीके से पूरा प्रोसेस करिए, आपका डेफिनेटली पेपर अच्छा जाएगा। ये वीडियो मैं अपलोड भी कर दूंगा अभी, आप देख लीजिएगा कि कैसे करना है इसको। और बाकी जितने बच्चे जिसको भी जो डाउट होता है, जो बच्चे लाइव में उनको तो नंबर दे रखा है, और ये मैं प्लान यूट्यूब पे भी डालने जा रहा हूं, तो यूट्यूब वाले बच्चों को भी बोलूंगा कि बिल्कुल जो भी बच्चे हैं व्हाटएवर, जो भी स्टूडेंट है, प्लीज अपना होप लॉस मत करिए कि नहीं होगा यार, दो दिन बचे हैं अगली बार देख लेंगे। नहीं, आप कर सकते हैं, बस स्ट्रेटेजी बनाइए। इसमें से सारे चैप्टर को मत पकड़िए जिन बच्चों ने कुछ नहीं करा, कुछ एक चैप्टर पकड़ के जाइए, जैसे एक पकड़ लिया, तीन चार, कोई भी अपने हिसाब से जो आपको आसान लग रहा है करके जाइए आप, जिसमें से क्वेश्चन आता है। जैसे कि मटेरियल में से हंड्रेड परसेंट आता है, और इसके बाद आपका कॉस्ट शीट में से भी इस बार आ सकता है क्वेश्चन। इसके बाद किसमें से आता है सर, कॉन्ट्रैक्ट या प्रोसेस में से एक क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इस तरीके से आप करके जाएंगे, ठीक है। आज मैंने जो था ना इंटीग्रेटेड नॉन इंटीग्रेटेड फोल्डर बना के डाल दिया, जर्नल एंट्री चार पांच जर्नल एंट्री और डाल दूंगा, हो जाएगा चैप्टर खत्म, क्योंकि वो मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाया।